अस्सलाम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? प्यारे बच्चों, आज हम अपना उर्दू का सबक नंबर एक पढ़ने लगे हैं, हमद। तो सब शुरू करने से पहले टीचर आपको हमद के बारे में बताएंगी कि हमद किसे कहते हैं। जिस नज़्म में अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए उसे हमद कहते हैं। तो टीचर इसकी नज़मिया अंदाज़ से रीडिंग करने लगी हैं, आपने भी इसको नज़मिया अंदाज़ से याद करना है। तो टीचर अब रीडिंग स्टार्ट करने लगी हैं। सबको बनाया मेरे खुदा ने, हर एक जाने हर एक माने, आम और आड़ू सेब और सरदे, अंगूर केले फल मीठे मीठे, सबको बनाया मेरे खुदा ने, हर एक जाने हर एक माने, हवा और बादल चांद और तारे, बारिश का पानी फल फूल सारे, सबको बनाया मेरे खुदा ने, हर एक जाने हर एक माने। तो प्यारे बच्चों, ये नज़म के शायर का नाम है क़य्यूम नज़र। इसके अलावा यहाँ पे कुछ अल्फाज हैं जिनके टीच-, नीचे टीचर ने लाइन लगाई है, जैसा कि आड़ू, खुदा, हवा, फूल। ये तीन हरफी अल्फाज हैं, आपने इसकी डिक्टेशन प्रैक्टिस करनी होगी। इसके अलावा यहाँ पे एक बॉक्स है, वहाँ पे एक क्वेश्चन दिया गया है, आपके आसपास अल्लाह ताला की कौन-कौन सी नेमतें मौजूद हैं। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सबको पता है कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए बहुत सी नेमतें पैदा की हैं, तो आपने अपने इर्द गिर्द देखना है कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए कौन-कौन सी नेमतें पैदा की हैं। एक यहाँ पे एक और बॉक्स है, उसमें लिखा है हमने सीखा अल्लाह ताला ने दुनिया की हर चीज़ बनाई है। तो जैसा कि प्यारे बच्चों आपको पता भी है कि दुनिया की हर चीज़ अल्लाह ताला ने बनाई है हमारे लिए। इसके बाद पेज नंबर 77 पे है सरगर्मी नंबर एक, दिए हुए अल्फाज के मायने समझे। यहाँ पे अल्फाज दिए गए हैं, यहाँ पे उनके मायने हैं। खुदा, अल्लाह ताला, मुराद वो ज़ात जिसने हमें पैदा किया। सरदे, सरदा की जमा एक फल का नाम, सरदे एक फल का नाम है। सरगर्मी नंबर दो, हमद के मुताबिक दुरुस्त अल्फाज चुनकर खाली जगह पुर करें। आपने हमद की अच्छे से रीडिंग की है तो आप ये खाली जगह पुर करेंगे। हवा और बादल, चांद और तारे, ऊपर ऑप्शन दिए गए हैं, आपने उनमें से ढूंढ के यहाँ पे लिखना होगा। हवा और बादल, चांद और तारे, आपने इसी तरह ये सारी खाली जगह पुर करनी है। इसके अलावा सरगर्मी नंबर तीन, हमद में किन फलों का जिक्र है उनके नाम लिखें। तो आपने हमद में से फलों के नाम ढूंढने और ये बॉक्सेस में लिखने हैं। जैसे कि टीचर ने लिखा है आड़ू, आपने इन सारे बॉक्सेस में फलों के नाम लिखने हैं।
अब हमारे पेज नंबर सेवेंटी एट पे सरगर्मी नंबर चार, दिए हुए सवालों के ज़ुबानी जवाब दें। यहाँ पे सवालात दिए गए हैं, आपने उनके ज़ुबानी जवाब देने हैं। गिन कर बताइए कि इस नज़म में अल्लाह ताला की कितनी नेमतों का ज़िक्र हुआ है? आठ नेमतों का। सवाल नंबर दो, फलों के अलावा इस नज़म में किन किन चीज़ों का ज़िक्र हुआ है? हवा, बादल, चाँद, तारे, पानी का। सवाल नंबर तीन, आप अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र कैसे अदा कर सकते हैं? इबादत करने से। यहाँ पे सरगर्मी नंबर पाँच है, दी हुई तस्वीरें देखकर बताएँ कि हम इनसे क्या क्या काम लेते हैं। आपने इन तस्वीरों को देखना है और फिर बताना कि हम इनसे क्या काम लेते हैं। जैसा कि ये हाथ है और ये काम करने के लिए इस्तेमाल होते हैं, कान सुनने के लिए इस्तेमाल होते हैं। इस तरह आपने इनके बारे में बताना है। अगर बारिश ना होती तो क्या होता? प्यारे बच्चों, अगर बारिश ना होती तो ज़मीन बंजर होती। यहाँ पे सरगर्मी नंबर सात है, हरूफ मिलाकर अल्फाज बनाएँ और दिए हुए खाने में लिखें। यहाँ पे हरूफ दिए गए हैं, आपने इनको मिलाकर अल्फाज बनाने होंगे। जैसे फल आम फल, सीन य ब सेब। आपने इसी तरह ये सारी एक्टिविटी हल करनी है और इसको याद करना है अच्छे से। प्यारे बच्चों, यहाँ पे पेज नंबर सेवेंटी नाइन पे है सरगर्मी नंबर आठ, लफ्ज़ सब में सीन की जगह मुख्तलिफ़ हरूफ लगाकर नए अल्फाज बनाएँ, जैसे जब तब। यहाँ पे आपने पहला हर्फ चेंज करके आपने दूसरे अल्फाज बनाने होंगे, जैसा कि रब, जब, तब, कब। इसके बाद सरगर्मी नंबर नौ, पढ़ें, जाने, माने, तारे, सारे। इन अल्फाज की आवाज़ें एक दूसरे से मिलती जुलती हैं। लकीर की मदद से मिलती जुलती आवाज़, आवाज़ों वाले अल्फाज मिलाएँ। यहाँ पे आपने हम आवाज़ लफ्ज़ों को आपस में मिलाना है, जैसे आना, जाना, जोड़ा, तोड़ा। आपने इनको अच्छे से याद करना है और इनको मैच करना है। इसके बाद है प्यारे बच्चों सरगर्मी नंबर दस। यहाँ पे दिए हुए अल्फाज को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ें, जैसे कि सब, जब, तब, एक। आपने इन अल्फाज को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ना होगा।
प्यारे बच्चों, अब पेज नंबर एट्टी पे सरगर्मी नंबर ग्यारह है। हर कॉलम में से अल्फाज लेकर तीन जुमले मुकम्मल करें। आपकी आसानी के लिए एक मिसाल दे दी गई है। ये कॉलम अलिफ है, कॉलम बे, कॉलम जीम। अल्लाह ताला ने दुनिया बनाई। आपने इनको पहले कॉलम के साथ मैच करना है, फिर आपने नीचे लिखना है। इसी तरह अल्लाह ताला ने फल फूल उगाए। आपने यहाँ पे पहले मैच करना है, फिर यहाँ पे लाइनों पे लिखना है। इसके बाद प्यारे बच्चों हम करेंगे एमसीक्यूज़। तो उन्वान है हम दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएं। यहाँ पे एक लाइन में लिखा है حمد में किसकी तारीफ़ की जाती है। यहाँ पे तीन ऑप्शन है, आपने देखना है कि सही वाला कौन सा ऑप्शन है और जो ठीक वाला ऑप्शन होगा आपने उसको सर्कल कर देना है। अल्लाह ताला की, रसूल की, नबी की। तो حمد में किसकी तारीफ़ की जाती है? अल्लाह ताला की। नंबर टू, नज़्म حمد के शायर हैं फ़राज़, क़यूम नज़र, वसी। तो अभी आपने टीचर के साथ पढ़ी है हम, तो उसके शायर का नाम है क़यूम नज़र। नंबर थ्री, इमला के लिहाज से दुरुस्त लफ्ज़ है। इन तीनों में से जो सा भी दुरुस्त लफ्ज़ है आपने उसको सर्कल करना है। नंबर फोर, दर्ज ज़ैल में हर्फ है शान, लाम, हक। जैसा कि प्यारे बच्चों आपको हर्फ की तारीफ़ करवाई गई है, मुंह से निकलने वाली आवाज़ को हर्फ कहते हैं, तो आपने हर्फ इसमें है लाम, आपने इसको सर्कल करना है। नंबर फाइव, तारे का हम आवाज़ लफ्ज़ है शान तेरा सारे। तो तारे का हम आवाज़ लफ्ज़ है सारे, आपने इसको सर्कल कर देना है। आपने इनको अच्छे से याद करना है।